दुर्ग सब्जी मंडी में नीलामी के लिए तय समय का पालन नहीं किए जाने से नाराज सब्जी किसानों ने अपनी खुद की सब्जी मंडी की दुकान लगाई। साथ ही कहा कि व्यवस्था में सुधार नहीं होने पर आगे भी इसी तरह से अपनी सब्जियां बेचेंगे। दुर्ग धमधा मार्ग पर स्थित सब्जी मंडी में रविवार को सब्जी उत्पाद करने वाले किसानों ने अपना आक्रोश जताया। उन्होंने कहा कि नीलामी के लिए तय समय का पालन नहीं होने से नाराज सब्जी उत्पादक किसानों ने दुर्ग में खुद का बाजार लगाकर सब्जी की नीलामी कर डाली। इन किसानों का आरोप है कि सब्जी मंडी में कलेक्टर के आदेश का पालन नहीं किया जा रहा है, जिससे ना तो उनके सब्जियों का उठाव हो पा रहा है और न ही सब्जी का उन्हें उचित दाम मिल रहा है, जिसके कारण उन्हें आर्थिक व मानसिक रूप से नुकसान झेलना पड़ रहा है। मंडी में सब्जी बेचने आए किसानों की सब्जियां नहीं बिकने के कारण इन सब्जी उत्पादक किसानों ने मंडी के बाहर ही सड़क पर सब्जियों को बेचना चालू कर दिया। इनका साफ कहना है कि कोरोना महामारी के पहले व्यवस्था का पालन नहीं होने से उनकी सब्जियां मंडी में नहीं बिक पा रही थी। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ प्रगतिशील किसान संगठन के बैनर तले किसानों ने सब्जी मंडी सजा ली। पूर्व में मंडी में नीलामी का समय सुबह 9 से लेकर 12 बजे तक के है, लेकिन इसका पालन नहीं होने से किसानों के समक्ष ऐसी समस्या आ रही है। वहीं अगर व्यवस्था नहीं सुधरी तो मंगलवार को भी किसान अपनी सब्जियां इसी तरह से बेचकर डायरेक्ट ग्राहक को कम दाम पर अपनी सब्जियां बेचेंगे। साथ ही छत्तीसगढ़ प्रगतिशील किसान संगठन ने मंडी सचिव के आदेश का उल्लंघन करने वाले के लाइसेंस निरस्त करने और उनसे दुकान वापस लेने की भी मांग की है। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।